Hello everyone, welcome on Exampur and welcome on today's new short video class. आज की जो शॉर्ट वीडियो है उसका टॉपिक होगा kuruba community. ये कर्नाटक का एक कम्युनिटी है जो अभी रिसेंटली अपने प्रोसेशन के कारण चर्चा में आया था। kuruba community ने एक मैसिव प्रोसेशन निकाला जहां पर उन्होंने स्टेट गवर्नमेंट से डिमांड किया कि उन्हें फिर से शेड्यूल्ड ट्राइब कैटेगरी में रखा जाए। अब क्या है ये कम्युनिटी, इनकी क्या डिमांड है, क्या डेमोग्राफिक रीजन है यहाँ पर जिसकी वजह से ये इस तरीके की डिमांड कर रहे हैं, कुछ इस तरीके का रैली जो है आपने न्यूज़पेपर में देखा होगा, इसी संबंध में हम देखते हैं। तो kuruba community जो है वो एक इंडिपेंडेंट कम्युनिटी है जो कर्नाटक के एबोरिजिनल्स हैं, ठीक है, वहाँ के आ, तो आज़ादी के समय से ये जो कम्युनिटी थी ये एसटी कैटेगरी रखती थी। बाद में एक 1977 में जस्टिस एलजी हावानूर की अध्यक्षता में एक कमेटी बनी जिन्होंने kuruba community को kuruba community को मोस्ट बैकवर्ड क्लासेस की कैटेगरी में शिफ्ट कर दिया from ST category. ST category से इनको जो बैकवर्ड, मोस्ट बैकवर्ड क्लासेस का सेक्शन था उसमें इसमें इन्होंने मूव कर दिया, ठीक है। सिर्फ ये कहा गया कि कुछ कमीशन के द्वारा यह कहा गया कि कुछ एरियाज में रहने वाली जो कुरुबा कम्युनिटीज होंगी उनको एसटी कैटेगरी का स्टेटस अभी भी वो एंजॉय कर सकते हैं। और वो एरियाज कौन है, जैसे बीदर का एरियाज, यादगीर का एरिया, कलबुर्गी एरिया, ठीक है, और मादिकेरी एरियाज जो हैं kuruba community, वहां इन स्थानों की जो कुरुबा कम्युनिटीज हैं वो अभी भी अपने प्रीवियस एसटी स्टेटस को ही एंजॉय करेंगे, बाकी जो है उनको मोस्ट बैकवर्ड क्लासेस में रख दिया जाएगा। तो अब ये जो पॉपुलेशन है ये कर्नाटक की एक मेजर पॉपुलेशन है, लगभग 9.3% कर्नाटक की पॉपुलेशन में इनका हिस्सा है, ठीक है। So these are one of the major population of this particular state, ठीक है। तो आप यहां पर देख सकते हैं कि ये बेसिकली एक sheep rearing, they are traditionally sheep rearing, मतलब भेड़ चराने वाले मुख्यतः कम्युनिटी है ये, और ये पूरा का पूरा 9.3% स्टेट की पॉपुलेशन में कंट्रीब्यूट करते हैं, 9.3% है, और बैकवर्ड क्लासेस कैटेगरी में अभी मेजरली ये आते हैं, ठीक है। This is the fourth largest, Karnataka की फोर्थ लार्जेस्ट जो है कम्युनिटी है आफ्टर लिंगायत, वोकालिंगा और मुस्लिम कम्युनिटी के बाद में ये फोर्थ लार्जेस्ट कम्युनिटी वहां की है, ठीक है। तो कहां पर अलग स्टेट्स में ये पाए जाते हैं, तो हम देखें महाराष्ट्र में भी, महाराष्ट्र में धांगर्स इनको बोलते हैं, इसके अलावा राबरीज या राइकाज जो है वो गुजरात में बोलते हैं, और इस तरह गडरिया वगैरह बोलते हैं हरियाणा में। इस तरीके के तमाम सिमिलर कैटेगरी के लोग पाए जाते हैं। नाउ अगर हम इनकी कुछ और डिमांड्स को देखें, इनकी डिमांड कैसे एराइज हुई है, उसका ग्रासरूट रीजन क्या है, तो ये अगर हम देखें तो हमें मिलता है कि जो मुख्य कम्युनिटी है कर्नाटक की, जिसे हम लिंगायत कहते हैं, येदियुरप्पा जो कर्नाटक के सीएम, वो भी लिंगायत कम्युनिटी से आते हैं। तो लिंगायत कम्युनिटी ने 2018 में, लिंगायत कम्युनिटी ने 2018, 17-18 में भी इन्होंने डिमांड करना स्टार्ट किया कि लिंगायत कम्युनिटी को एक सेपरेट माइनॉरिटी रिलीजन टैग जो है वो कर्नाटक में दिया जाना चाहिए, ऐसा डिमांड किया लिंगायत कम्युनिटी ने। तो लिंगायत सब सेक्शन, सब कास्ट जो हैं उन्होंने भी इस तरीके का डिमांड करना स्टार्ट किया कि उन्हें भी बैकवर्ड क्लास 2A कैटेगरी में रखा जाए, जिसके तहत उन्हें 15% तक का रिजर्वेशन सरकारी नौकरियों में और जो सरकारी शिक्षण संस्थान है, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं, वहां पर उनको 15% का रिजर्वेशन मिलने लगेगा। तो ये प्रोसेशन जो है लिंगायत ने 2018 में चलाया था। इसके बाद से इस तरीके की डिमांड विभिन्न कम्युनिटीज में देखी गई और अब ये kuruba community में भी ये आ गया है। ठीक है, तो यहां पर एक justice H N Das commission जो बना था, एच एन दास कमीशन ने कहा कि, उन्होंने कहा कि increasing the existing, existing reservation for SC from 15 से 17% और ST from 3 to 7% not exceeding the overall 50% reservation quota. जैसा सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि रिजर्वेशन का पूरा कोटा 50% से ज्यादा नहीं होना चाहिए, तो उन्होंने कहा ये हम इंक्रीज भी कर देंगे और पूरा 50% से ज्यादा इंक्रीज नहीं होगा। ये करना एक डिफिकल्ट टास्क है, पर ऐसा जो है दास कमीशन ने वहां पर कहा है। If Kurubas are declared as ST, तो कुरुबा अगर, क्योंकि 10% पॉपुलेशन है, लगभग 9.3% पॉपुलेशन है, अगर इनको हम बैकवर्ड से निकाल करके एसटी में रखते हैं तो हमको रिजर्वेशन के जो स्टैटिक्स नंबर हैं उनको भी चेंज करना पड़ेगा, ऐसा दास कमीशन ने कहा है और उन्होंने कहा है कि हम ऐसा कर भी सकते हैं। चैलेंजेस क्या हैं? चैलेंजेस क्या हैं? चैलेंजेस बेसिकली ये है कि स्टेट अभी भी, अभी भी जो स्टेट है वो सब 50% की कैपिंग तक पहुंच चुका है, रिजर्वेशन की 50% कैपिंग तक पहुंच चुका है। इसमें अगर हम चेंजेस करते हैं तो जो बैकवर्ड सेक्शन है उसी का रिजर्वेशन कैटेगरी को हमें रिड्यूस करना पड़ेगा अगर हमें एससी एसटी का बढ़ाना है। तो कर्नाटक में जो रिजर्वेशन है 50%, उसमें 32% जो है उसकी कैपिंग है किसके लिए? बैकवर्ड क्लास के लिए। 32% बैकवर्ड क्लास के लिए है, 15% एससी के लिए और 3% एसटी के लिए है। तो इसमें मेजर चेंजेस अगर हम कुरुबास को इसमें डालते हैं तो इसमें एसटी कैटेगरी में हमको चेंजेस करने पड़ेंगे और वो रिडक्शन यहां से ही किया जाएगा बैकवर्ड क्लासेस से। तो एक मेजर चीज क्या स्टार्ट हो जाएगी, अगर इस तरीके के चेंजेस किए जाते हैं तो दूसरी कम्युनिटीज जो बैकवर्ड क्लास में आती हैं वो इसके खिलाफ प्रोवोकेशन कर सकती हैं, वो इसके खिलाफ सड़कों पर आ सकते हैं। तो ये यहाँ पर कैटेगरी वाइज रिजर्वेशन का चार्ट मैंने, अ, कर्नाटक के संबंध में यहाँ पर दिया हुआ है। थोड़ा सा जान लें कि शेड्यूल्ड ट्राइब्स क्या होते हैं। तो हमारे संविधान में शेड्यूल्ड ट्राइब्स का कोई भी पर्टिकुलर डेफिनेशन नहीं दिया गया है, कोई भी ऐसा डेफिनेशन नहीं है। फिर भी आर्टिकल 35, थ-, आर्टिकल 66 जो है वो शेड्यूल्ड ट्राइब्स कम्युनिटीज के बारे में कुछ चीजें यहां पर बताता है। उसी तरीके से आर्टिकल 342 भी जो है that only communicates who have been declared as such a presidential order, या किसी भी तरीके से कैसे कौन जो है एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के द्वारा शेड्यूल्ड ट्राइब डिक्लेयर किया गया है, सिर्फ उसी के संबंध में बात करता है। पर कोई पर्टिकुलर डेफिनेशन जो है वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ट्राइब्स की नहीं है। पर फिर भी जिस तरीके से ट्राइबल्स डिक्लेयर किए गए हैं उसके कुछ स्टैंडर्ड सेट हो गए हैं, जैसे, जैसे वो प्रिमिटिवनेस होना चाहिए, जैसे हमारा जो ह्यूमन था प्रिमिटिव कंडीशन में रहता था उस तरीके के सिंबल्स वहां पर देखे जाने चाहिए। जियोग्राफिकल आइसोलेशन हो अगर तो भी हम ट्राइब्स के तौर पर कंसीडर कर सकते हैं। शाइनेस मतलब उनका कनेक्शन जो मेन स्ट्रीम पॉपुलेशन है उससे कम हो, और सोशल, एजुकेशनल और इकोनॉमिक बैकवर्डनेस जो है वो उनमें देखी जा रही हो। तो इस कुछ तरीके के ये जो स्टैंडर्ड प्रचलन में रहे हैं, इन्हीं के आधार पर कम्युनिटीज को शेड्यूल्ड ट्राइब्स कैटेगरी में रखा जाता है। एक और वर्ड हम सुनते हैं पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप, जिसके संबंध में यूपीएससी ने लास्ट ईयर प्रीलिम्स में क्वेश्चन भी पूछा था। तो पीवीटीजी ग्रुप क्या होते हैं? हमारे देश में 75 नोटिफाइड पीवीटीजी कम्युनिटीज ट्राइब्स है, 75 नंबर है, ओवरऑल इनका नंबर पीवीटीजी है। और कौन-कौन से हैं, इनके लिए स्टैंडर्ड क्या है? तो pre agricultural level of technology, मतलब आज की जो मॉडर्न, अ, टेक्नोलॉजी है वो एग्रीकल्चर में ये यूज नहीं करते हैं, उनको पीवीटीजी में रख सकते हैं, ठीक है। स्टैग्नेंट और डिक्लाइनिंग पॉपुलेशन, उनकी पॉपुलेशन जो है वो डिक्लाइन कर रही हो, एक्सट्रीमली लो लिटरेसी हो, पढ़े लिखे बहुत कम हो, और substance, subsistence level of economy हो, मतलब जीविकोपार्जक स्तर हो उनके जीने का, मतलब जो भी उत्पादित करते हैं उसको खा लेते हो, मार्केट से इनका कोई कनेक्शन ना हो, ऐसे ट्राइब्स को पीवीटीजी ग्रुप में रखते हैं, पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप में रखते हैं। और भारत में कुल 75 पीवीटीजी अभी तक डिक्लेयर किए गए, ठीक है। तो ये था kuruba community. ऐसी जब कम्युनिटी कोई चर्चा में रहती है तो यूपीएससी में अक्सर पूछ लिया जाता है, कई कम्युनिटीज को उनके स्टेट के साथ में मैच करने के लिए पूछ सकते हैं। तो आपके सामने यहां पर मैंने प्रेजेंट किया क्या kuruba community का, अ, डिमांड है और किस तरीके से डेमो-, डेमोग्राफिकल कंडीशन है कर्नाटक की। अब देखते हैं आने वाले समय में इसमें कौन से मेजर चेंजेस आते हैं। I hope आपको ये टॉपिक और ये एक्सप्लेनेशन पसंद आया होगा, तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें, दूसरे लोगों तक इस वीडियो को पहुंचाएं और Exampur को और हम फेमस बनाते हैं, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.